नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे लोक सेवा आयोग की भर्ती के बारे में, यानी कि दोस्तों आज की भर्ती है Public Service Commission की। इस भर्ती का दोस्तों नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और इस भर्ती के लिए दोस्तों मेल और फीमेल अप्लाई कर पाएंगे। आज की इस भर्ती के लिए दोस्तों यदि आप राज्य के बाहर के निवासी हैं तो भी दोस्तों आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। यदि दोस्तों आपका सपना है लोक सेवा आयोग की नौकरी करने का और यदि दोस्तों आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं तो आज की वीडियो दोस्तों आप सभी के लिए बहुत ही खास है। इसमें दोस्तों बहुत बड़ी भर्ती होने जा रही है, 350 से भी ज़्यादा इसमें दोस्तों वैकेंसी है, 350 पदों की दोस्तों ये भर्ती है। ठीक है दोस्तों, और यदि आपकी एज दोस्तों 37 साल तक भी है या 40 साल तक भी है तो इस भर्ती के लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही साथ आपको कैटेगरीज वाइज आयु सीमा में छूट भी दी जाएगी। दोस्तों आज की भर्ती में तो सैलरी तो आपको बहुत ही बढ़िया मिलने वाली है। इस भर्ती के लिए आप 25 नवंबर से अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि प्रत्येक सरकारी नौकरी की रियल व ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो तो दोस्तों जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों भर्ती की पूरी इन्फॉर्मेशन समझने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहेगा। इस वीडियो में दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप सारी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी कि आज की भर्ती में किस किस पोस्ट की भर्ती है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए और इस भर्ती का लोकेशन क्या है। दोस्तों ये सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं आज की भर्ती से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो गाइज आगे बढ़ेंगे। जैसे बताया दोस्तों आज हम बात करेंगे लोक सेवा आयोग की सीधी भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज की भर्ती है Public Service Commission की। आज की इस भर्ती के लिए दोस्तों मेल और फीमेल दोनों ही अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों इस भर्ती में आयु सीमा की बात करें, एज लिमिट की बात करें तो इस भर्ती के लिए 37 साल और 40 साल तक एज वाले कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही साथ आपको कैटेगरीज वाइज आयु सीमा में छूट भी दी जाएगी। जहाँ तक टोटल वैकेंसीज की बात है तो इसमें 350 से भी ज़्यादा वैकेंसी है दोस्तों। और सैलरी की बात करें तो सैलरी तो आपको बहुत ही बढ़िया मिलेगी, पोस्ट वाइज आपको सैलरी दी जाएगी दोस्तों। इसका डिटेल आपको नोटिफिकेशन से देखना पड़ेगा। और फीस की बात करें तो आज की भर्ती में आपको कैटेगरीज वाइज एक सौ पचास रुपये से लेके छः सौ रुपये तक फीस का भुगतान करना है। यूआर के लिए तथा अदर्स के लिए छः सौ रुपये फीस है। ठीक है दोस्तों, जानता दोस्तों डेट्स की बात है तो इस भर्ती के लिए आप 25/11 यानी कि 25 नवंबर से ही अप्लाई कर पाएंगे और इसकी दोस्तों लास्ट डेट है, क्लोजिंग डेट है 20 दिसंबर 2022।
जहाँ तो दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस की बात है तो इस भर्ती में आपका एग्जामिनेशन तथा इंटरव्यू के बेसिस पे सिलेक्शन किया जाएगा। आपका एग्जाम दोस्तों हिंदी या इंग्लिश लैंग्वेज में होगा, जो भी लैंग्वेज आपको आती है उस लैंग्वेज में आप अपना एग्ज़ाम दे सकते हैं। और अप्लाई मोड की बात करें तो दोस्तों इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन मोड से अप्लाई करना है। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि आज की भर्ती में किस किस पोस्ट की भर्ती होने जा रही है। तो गाइज इसमें भर्ती होने जा रही है पुलिस उपाधीक्षक की, जिला अग्निशमन पदाधिकारी यानी कि डिस्ट्रिक्ट फायर ऑफिसर की, राज्य कर सहायक आयुक्त की यानी कि स्टेट टैक्स असिस्टेंट कमिश्नर की, अवर निर्वाचन पदाधिकारी यानी कि जूनियर इलेक्शन ऑफिसर की, अवर निबंधक की यानी कि जूनियर रजिस्ट्रार की, श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी यानी कि लेबर इन्फोर्समेंट ऑफिसर की, ग्रामीण विकास अधिकारी यानी कि रूरल डेवलपमेंट ऑफिसर की, प्रखंड पंचायत राज अधिकारी की यानी कि ब्लॉक पंचायत राज अधिकारी की, राजस्व अधिकारी की यानी कि रेवेन्यू अधिकारी की, आपूर्ति निरीक्षक की यानी कि सप्लाई इंस्पेक्टर की, कल्याण पदाधिकारी की यानी कि वेलफेयर ऑफिसर की एंड अदर पोस्ट की दोस्तों इसमें भर्ती होने जा रही है। और क्वालिफिकेशन की बात करें तो इस भर्ती के लिए ग्रेजुएट कैंडिडेट भी अप्लाई कर पाएंगे। और यदि दोस्तों आपने बैचलर डिग्री कर रखी है रिलेवेंट डिसिप्लिन में तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों भर्ती की नोटिफिकेशन आपको दिखा देता हूं, इसका मैंने दोस्तों लिंक भी दे रखा है। आप पहले पेज में दोस्तों वैकेंसी बाइफर्केशन देख सकते हैं। लास्ट के जो दो कॉलम है दोस्तों इनमें आयु सीमा से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दे रखी है। इसमें सीरियल नंबर एक से लेके और सीरियल नंबर 21 तक यानी कि 21 पदों की दोस्तों ये भर्ती है, ठीक है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे पूरा बाइफर्केशन आपको मिलेगा। यहाँ पे आप नीचे आएंगे दोस्तों नोटिफिकेशन में तो यहाँ पे पढ़ेंगे हम एजुकेशन के बारे में। इसमें लिखा गया दोस्तों हिंदी में कि सारणी वन से वर्णित क्रम संख्या एक से 21, क्रम संख्या तीन को छोड़कर एक से 21 तक के पदों के लिए मान्यता विश्व मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक या इसके बराबर की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए कैंडिडेट के पास। दूसरे पॉइंट में लिखा है कि सारणी वन में वर्णित क्रम संख्या तीन यानी कि जिला अग्निशमन पदाधिकारी के लिए मान्यता प्राप्त संस्थान से विज्ञापन सॉरी विज्ञान सकाय से स्नातक या स्नातक अग्नि अभियंत्रण या यांत्रिक या ऑटोमोबाइल विषय में आपने इंजीनियरिंग की हो दोस्तों, ठीक है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे रखी है। यहाँ पे पॉइंट नंबर तीन में आरक्षण यानी कि रिजर्वेशन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है।
जो स्टेट के जो मूल निवासी हैं दोस्तों उन्हीं को आरक्षण का फ़ायदा मिलेगा और जो राज्य के बाहर के निवासी हैं दोस्तों, अभ्यर्थी हैं, उनको दोस्तों रिजर्वेशन का बेनिफिट नहीं मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे आप नीचे आएंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी उम्र सीमा से रिलेटेड, ठीक है। तो एक आठ दो हज़ार बाईस को आपकी एज कम से कम 20 साल होनी चाहिए या 21 साल होनी चाहिए या 22 साल होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। इसमें डिफरेंट पोस्ट के लिए अलग-अलग मिनिमम एज लिमिट है और इसमें यू आर जो मेल कैंडिडेट हैं, अनरिजर्व मेल कैंडिडेट, उनके लिए सैंतीस साल है आयु सीमा और अनारक्षित महिला यानी कि अनरिजर्व फीमेल के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं आ, पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुष एवं महिलाओं के लिए चालीस साल, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। तो साथ ही साथ आपको कैटेगरीज वाइज आयु सीमा में छूट भी मिलेगी दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे आप बात करेंगे शुल्क के बारे में, तो सामान्य अभ्यर्थियों के लिए छः सौ रुपये फीस है, यहाँ पे पूरा डिटेल दे रखा दोस्तों। और अन्य सभी उम्मीदवारों के लिए भी छः सौ रुपये फीस है। कैटेगरीज वाइज यहाँ पे फीस का इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगा पेज नंबर चार में, ठीक है दोस्तों। अब बात करेंगे इस भर्ती से रिलेटेड सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो इसमें आपका प्रीलिम्स तथा मेन एग्जाम होगा। जहाँ तक प्रारंभिक परीक्षा की बात है, भाग वन की बात है, प्रीलिम्स की बात है, तो इसमें आपके पास दोस्तों objective type multiple choice question आएंगे। एग्जाम का जो ड्यूरेशन होगा दो घंटे का होगा, 150 क्वेश्चन आएंगे और इसमें दोस्तों नेगेटिव मार्किंग का भी प्रोविज़न है दोस्तों। उसके बाद आपका मेन एग्जाम होगा और फाइनली दोस्तों आपका इंटरव्यू के बेसिस पे सिलेक्शन किया जाएगा। पूरा डिटेल यहाँ से आप पढ़ सकते हैं। पेज नंबर पाँच में दोस्तों इसका डिटेल आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों अब बात करेंगे आज की भर्ती की लोकेशन के बारे में। तो आज की भर्ती का लोकेशन है दोस्तों बिहार। ये भर्ती है दोस्तों बिहार Public Service Commission की। तो गाइज ये था शॉर्ट डिटेल आज की भर्ती का। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों यदि आप दूसरों का भला चाहते हैं तो इस वीडियो को अपने दोस्तों और जानकारों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you so much.